दोस्तों, Punjabi singer शुभदीप सिंह सिद्धू उर्फ Sidhu Moosewala अपनी जादुई आवाज के चलते लाखों दिलों पर राज करते थे। वह एक ऐसे पंजाबी गायक से कांग्रेसी नेता बने थे जिनके लाखों प्रशंसक थे और इसकी झलक उनके प्रत्येक मंच प्रदर्शन में देखी जाती थी। हालांकि 29 मई 2022 को पंजाब के मानसा में उनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। यह घटना तब हुई थी जब पंजाब पुलिस ने पंजाबी गायक समेत 424 लोगों से सुरक्षा वापस ले ली थी। कथित तौर पर भगवंत मान सरकार द्वारा वीआईपी संस्कृति पर नकेल कसने की कवायद के बाद सुरक्षा वापस ले ली गई थी। गोली लगने के बाद गायक से नेता बने अभिनेता को पास के अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। उनके निधन से पूरा देश स्तब्ध है। भले ही अब Sidhu Moosewala इस दुनिया में नहीं है, लेकिन वह अपने चाहने वालों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। यहाँ हम आपको आपके पसंदीदा सिद्धू से जुड़े कुछ अनसुने किस्से के बारे में बताने जा रहे हैं। पंजाबी गायक Sidhu Moosewala पंजाब के राजकुमार थे, जो राज्य के मानसा जिले के मूसा गांव में पैदा हुए थे। उनका जन्म 11 जून उन्नीस सौ तिरानवे को एक सिख परिवार में हुआ था। उनके पिता भोला सिंह और उनकी माता चरण कौर एक ग्राम प्रधान हैं। सिद्धू अपने माता पिता के साथ एक मधुर संबंध साझा करते थे, जिसकी झलक उनके हाल ही में रिलीज हुए ट्रैक डियर मम्मा और बापू में देखने को मिलती है। Sidhu Moosewala ने लुधियाना के गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज से पढ़ाई की थी। उन्होंने 2016 में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में स्नातक किया था। हालांकि गायन के लिए उनका जुनून हमेशा उनके साथ था। वह डीएवी कॉलेज में हुए प्रोग्राम में शानदार प्रदर्शन करते थे। वो आगे की पढ़ाई के लिए कनाडा गए थे। Sidhu Moosewala का गायन के प्रति प्रेम और गायक होने का जुनून छठी कक्षा से शुरू हो गया था। तब स्कूल जाने वाले सिद्धू ने लुधियाना में हरविंदर बिट्टू संगीत अकादमी से गायन सीखा था। 2018 में उन्होंने अपना पहला एल्बम PBX one जारी किया था। यह एल्बम कैनेडियन एल्बम चार्ट पर चार्टर्ड था। इसने 2019 Brit Asia TV music awards में सर्वश्रेष्ठ एल्बम का पुरस्कार भी जीता था। इसके बाद से उन्होंने एक के बाद एक कई हिट गाने दिए। इससे पहले उन्हें 2017 में अपने गाने सो हाई से सफलता मिली थी, जिसके लिए उन्होंने Brit Asia TV music award में सर्वश्रेष्ठ गीतकार का पुरस्कार भी जीता था। जून 2019 में सिद्धू का सिंगल गाना 47 ने खूब सुर्खियां बटोरी थी। यह गीत वेबजीलैंड हॉट 40 सिंगल चार्ट पर भी चार्टर था। पंजाबी गायक को मनिंदर बुट्टर और करण औजला के साथ पंजाब में स्पॉटिफाई के सबसे लोकप्रिय कलाकारों में भी शामिल किया गया था। Sidhu Moosewala को अक्सर समाज या किसी भी सामाजिक समूह के विभिन्न दृष्टिकोणों, भावनाओं, मूल्यों और व्यवहार को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता था। हालांकि उनके गानों में बंदूकों के इस्तेमाल से कई धार्मिक भावनाओं को भी ठेस पहुंची थी। साल 2019 में रिलीज हुए उनका गाना जट्टी जाने मोड़ दी बंदूक वर्गी ने 18वीं सदी की सिख योद्धा माई भागो के बारे में विवाद शुरू कर दिया था। कथित तौर पर गायक ने माई भागो को खराब रोशनी में दिखाया था। हालांकि Sidhu Moosewala ने इसके लिए माफी भी मांगी थी। इसके अलावा कोरोना महामारी के दौरान सिद्धू का एक वीडियो वायरल हो गया था, जिसमें उन्हें फायरिंग रेंज में ए के फोर्टी सेवन राइफल से फायरिंग करते हुए दिखाया गया था। इसके बाद 2020 में कैप्टन अमरिंदर सिंह के नेतृत्व वाली तत्कालीन पंजाब सरकार ने पंजाबी सिंगर के एक गाने में कथित तौर पर गन कल्चर को बढ़ावा देने के आरोप में आर्म्स एक्ट के तहत मामला दर्ज किया था। Sidhu Moosewala ने 2022 के पंजाब विधानसभा चुनाव में पंजाब के मानसा जिले से कांग्रेस टिकट से चुनाव लड़ा था। पंजाब कांग्रेस के तत्कालीन प्रमुख नवजोत सिंह सिद्धू ने पंजाबी गायक को एक युवा आइकन और एक अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व करार दिया था। हालांकि उन्हें आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार विजय सिंगला ने तिरसठ हजार तीन सौ तेईस मतों से काफी अंतर से हराया था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सिद्धू मूसेवाला ने अप्रैल 2022 में लॉन्च हुए अपने गाने का बकरा से आम आदमी पार्टी और उनके समर्थकों पर निशाना साधा था और आप समर्थकों को गद्दार भी कहा था।
बलि
यही कहानी थी Punjabi singer Sidhu Moosewala की शुरू से अंत तक की कहानी।